असलाम वालेकूम दोस्तों आपका सौधी निस तक में बहुत स्वागत है तो आची वीडियो में हम सौधी रभ की एक बड़ी अपडेट के साथ हाजर हुआ हैं दोस्तों ये अपडेट जिसकी आप सभी दोस्तों को पते ही है कि सौधी हुकूमत ने अभी फिरहाल उमरा वी या टूरिस्ट वीजे पर बेन लगाया हुआ है किसी मुल्क भी कोई सक्स हो वो ना ही सौधी रभ अभी टूरिस्ट वीजे पर सौधी रभ जा सकता है ना ही उमरा वीजे पर सौधी रभ जा सकता है दोनों ही वीजे पर फिर आलवक्ती तोर के लिए सौधी हुकूमत की त ना जाएं यानी कि ये पबंदी आयत की जाती है कि अभी फिरहाल चाहे सعودी सहरी हो या फिर गैर मुलकी हो। कोई भी सक्स उमरा करने के लिए रहां सम्सा नहीं जा सकता है। ये फैसला सौधी हुकूमत के लिए बहुती बड़ा फैसला था लेकिन सौधी हुकूमत ने ये फैसला जो है सौधी रहने वाले तमाम लोगों के लिये लिया है उन तमाम लोगों की सलामती उन तमाम लोगों की सेप्टी के लिये लिया है क्योंकि करोना वारत जो है वो ने सुझी हुकमत से ये रिकोष्ट किया था कि अभी फिरहाल सुधी रभम में जो लोग उम्रा कने के लिए आते हैं सुधी रभ से उन तमाम लोगों पर भी पबंदी आयत कर दी जाए कि अभी फिरहाल सौधी में जो रहने वाले लोग हैं वो चाहे सौधी सहरी हो या फिर गैर मुलकी हो वो लोग हरम सरीफ में उम्रा करने नहीं आ सकते हैं वक्ती तोर के लिए इन पर भी पावंदी आयत की जाए इसलिए सौधी हुकुमत ने ये पावंदी लगाई है हलाकि इससे बताए यह जा रहा है कि सौधी एकनोमिक को खासर जादा खसारा हो रहा है लेकिन फिर भी सौधी हुकुमत ने लोगों की सेप्टी के लिए लोगों की सलामती के लिए फैसला जो है वो लिया है तो ये एक बड़ी अपडेट थी जोचा आप दोस्तों के साथ सेर किया जाए तो अगर आप उम्रा करने के लिए सोच रहते जाने के लिए या उम्रा करने जा रहते तो अभी फिरहाल आप उम्रा करने ना जाएं क्योंकि उम्रा करने पर अभी फिरहाल में पबंदी आयत की गई है तो उम्मित करते हैं दो ये वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर करें चैनल पर नए होते हैं चैनल को सब्सक्राइब करें के साथ में में केकिंग को जुरूर प्रेस कर दें जिसे जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालू उसक्राइब दोस्तों को मिलता रहेगा चलिए दोस्तों मिलते हैं इस टोपिक के साथ जब तरह कि अपना ख्याल हो कि खुदा हाफिर